नमषकार लियो लियो यानिसिंग रासी मैसरे समा ट्रेपल ऐसे इन टाइर सो जिताए current feelings क्या है और फिर उनकी intentions देखेंगे यह नहीं वो क्या चालते हैं क्या सोचते हैं और क्या चालते हैं फिर देखेंगे कि आपकी feelings क्या हैं और आपकी intentions क्या है outcome क्या रहेगा और guidance क्या रहेगी तो यह सारी चीज़े हम देखने वाले हैं तो जब से पहले देखी आईए देखते हैं जो लियो हैं उनके person की current feelings क्या है क्या मैसूस कर रहे हैं right now Ace of Pentacles Bottom of the deck बता रहा है कि एक new beginning, नई journey, नई ideas, नई emotions और अच्छा लग यह सारी चीज़ें यहनिके एक नई opportunity की तरह बढ़ना तो लियो जो आपके person हैं अभी वो stuck energy में stuck energy मैसूस कर रहे हैं उन्हें हलाके उनके पास और option भी है लेकिन option होते वे भी वो confusion में हैं, stuck energy में हैं उन्हें क्योंकि वो ही person चाहिए जो उनकी life से अभी दूरियां बना चुका है वो दूर रह रहे हैं या उनसे शादी करना चाहते हैं या रिस्ता बनाना चाहते हैं जो अभी situation है लेकिन वो फिलाल के लिए परेशान और दूइदा में हैं लेकिन उन्होंने अब decide किया है कि वो और confusion में और नहीं रहेंगे अभी वो university जो उन्हें नई opportunity दे रही है नया मोका दे रही है stable होने का आगे बढ़ने का फाग्या जो उनका साथ दे रहा है अच्छे ideas दे रहा है वो उसकी तो इन चीजों में वो और confusion में नहीं रहेंगे और पहले वो अपने जिम्मेदारियों को संभालते हुए self-dependent बनेंगे अपना name, fame, job, business, career, पैसा, money, property इन सब जीजों पर ध्यान देंगे ताकि university जो उन्हें आगे बढ़ने का मोका दे रही है नई opportunity दे रही है उसके साथ वो नई opportunity के साथ अगर उनकी life में कोई नया person आता है तो उसके साथ चले जाए otherwise अगर वो stand लेंगे, self-dependent बनेंगे, पैसा, property उनके पास होगा, सारी सुक्स विदाएं होंगी तो खुद बाखुद रिस्ता जो है आगे बढ़ने में आसानी होगी और वो उसका सही समय आने का, सही वक्त आने का वेट और इंदजार करेंगे, यनि के वेट और इंदजार करना चाहते हैं, रिस्ते को आगे बढ़ने का, fruitful होने का, कामियाब होने का, उन्होंने डिसाइड किया है कि अब वो और, जो है, stuck नहीं रहेंगे और वेट और इंचार नहीं करेंगे क्योंकि बहुत हो चुका तो self-dependent बनने के बारे में सोच रही है और उनको लग रहा है कि जब भागया उनका साथ देने आ रहा है उन्हें और नई opportunity मिल रही है नई ideas मिल रहे हैं आगे बढ़ने के लिए तो क्यों ना उनका सद उप्योग किया जाए तो इसलिए वो नई पैचान बनाने के लिए यह निकि एक अच्छी beginning एक अच्छी शुरुबात करने के लिए भले ही चाहे इसी रिस्ते में वापस आना पड़े लेकिन वो खुद के लिए stand लेना चाहते हैं और इस रिस्ते को आगे बढ़ने का वेट और रिंजजार करेंगे या फिर नई opportunity का नया रिस्ता आगे बढ़ने का वेट और रिंजजार करेंगे उन्होंने decide किया कि अब वो confusion में नहीं रहेंगे सोच रहे हैं कि अगर इस confusion से बाहर निकलते वे वो self dependent बनते हैं देखते हैं वो आप से क्या जाते हैं two of swords, the star, five of pentacles and the lovers तो लियो जो आपके person है ये जो है the lovers एक प्यार का मतलब एक अच्छी दोस्ती का एक अच्छी पैचान का डीप वाला प्यार है डीप वाल गहरा प्यार है लेकिन कहीं न कहीं bottom of the deck हमें बता रहा है कि प्यार के साथ साथ इसमें last है, addiction है कुछ न कुछ परेशानिया है जो रिस्ते को आगे बढ़ने से रोक रही है तो समय रहते हैं उनको लग रहा है कि उनको decision लेना चाहिए या फिर हो सकता है कि जो सामने वाला है या वो खुद कोई third party situation में भी हो सकते हैं क्योंकि रिस्ता in and out किस्तिती है, on and off है रिस्ता बन रहा है, खतम हो रहा है, चीज़ें आगे नहीं बढ़ रही है तो वो चाहते हैं कि या तो वो सिर्फ और सिर्फ इसका वेट और इंतजार ना करें यानि कि जो ये प्यार मोहबत है, सिर्फ और सिर्फ उसके उपर आगे ना बढ़ें क्योंकि कोई भी life changing decision नहीं लेना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ प्यार को देखकर उसके साथ और चीज़ों को भी देखना चाहिए जो addiction है, जो lust है, तो वो चाहते हैं, जो आपके person है, वो चाहते हैं कि अगर उन्हें वापस इस रिष्टे में आना है तो इदर उदर बटकने की बजाए वो थोड़ा सा इस addiction को इन lust को छोड़ें और जो वो किसी पर believe और भरोसा नहीं कर पा रहे हैं थोड़ा सा उन्हें इतना विश्वास करना पड़ेगा कि वो धीरे धीरे करके इस रिष्टे में वापस आ सकें और एक दुसरे पर believe वरोसा करें और फिर से अगर वो इस रिष्टे में spiritual grow करेंगे, heal करेंगे इस रिष्टे को, यानि कि meditation करेंगे किसी superior से, किसी elder से, किसी non-person से help लेंगे, मदद लेंगे, उनकी मदद से वो इस रिष्टे को आगे बढ़ाएंगे तो future में, क्योंकि वो आगे इस रिष्टे को आगे बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन future में कोई risk नहीं चाहते हैं, खुशियां चाहते हैं इस रिष्टे को में तो इसलिए वो चाहते हैं अपने पार्टनर से यानि के लियों से कि वो कोई भी प्रेशानी इस रिष्टे में दुबारा से ना रहने दे और इस रिष्टे की इंपोर्टेंस को यानि के समझते हुए उन्हें थोड़ा सा बिलिव भरोसा करना पड़ेगा और फिर से स्प्रि जा रहे हैं ना उदर जा रहे हैं तो यह रुक कर ठहर कर सोच विचार करके आंखों से पटिया कोल करके इसमें डिसाइड करें कि उन्हें इस इसको और इस मयादने दिए को रिस हसूस कर रही है आपकी फिलिंस क्या है पर्षन पंपर के लिए लियो की acceso की लिए लियो के लियो के लिये लियो के लिये क्या है चलिए डेथ और टेंपरेंस एस आप स्वार्स बॉटम ओव दाटेक आ रहा है फोर ओव कप्स तो लियो आप महसूस कर रहे हैं आपको लगता है के बहुत हो चुका इस कंफ्यूजन में इस प्रेशानी और दुविदा में आप इसमें और कंफ्यूजन और दुविदा में नहीं रहेंगे इस टक अनर्जी से बाहर निकलते वे जो भी इस रिष्टे में ओवर थिंकिंग ओवर कंट्रोल ओवर स्ट्रेस है या किसी की चाहे वो घर के मेंबर है कोई पड़ोसी है कोई दोस्त कोई क्लिक कोई बोस जो भी कोई है जो इस रिष्टे में बाधाए रुकावटें दे रहा है उन सब चीजों उन दुख तकलिफ़ों को छोड़ते वे उन चीजों को ट्रांसफोर्म करेंगे जो इस रिष्टे में परेशानी दे रही है क्योंकि भले ही वो ये transform करना इतना easy और आसान नहीं है लेकिन आपने decide किया है कि जब तक आप confusion में रहेंगे जब तक इन चीजों को transform नहीं करेंगे जब तक इन चीजों को बदल नहीं लेंगे तो रिष्टा आगे नहीं बढ़ेगा तो इसलिए आप सोच रहें कि अगर आप इस confusion इस दुविदा से बाहर आ जाते हैं चीजों को transform कर लेते हैं या उन चीजों को छोड़ देते हैं जो इस रिष्टे में रोड़ा बने हुई हैं जो आगे नहीं बढ़ने दे रही हैं तो धीरे धीरे करके समय के साथ चीजें आपके हक में आ जाएंगी और आप दिल और दिमाग दोनों से काम लेना चाहते हैं आपने सोचा कि आप दिल और दिमाग दोनों से काम लेंगे honesty, इमानदारी और loyalty के साथ, सच्चाई के साथ आगे बढ़ेंगे तो जो लड़ाई और जगड़ा जो वाद वी वाद है जो खतम होगा और परसनल और प्रोफेसनल लाइफ में अगर बैलन्स बना कर चलेंगे यानि के समय को समय देंगे घर गरेस्थी के समय को घर गरेस्थी वाले कामों में लगाएंगे τाइम देंगे और बाहर वाले काम का जो ओफिसिल वर्क है उसको वो टाइम देंगे तो balance आएगा और आप ये भी मैसूस कर रहे हैं कि इस रिस्ते में ज्यादा चिपक कर या ज्यादा दूर्या बना कर नहीं रहना चाहिए दोनों ही इस रिस्ते में problem देती है तो आप समझदारी के साथ उस overthinking, over control, over stress से बाहर आते वे प्यार और प्रेम के साथ, मदूर बानी के साथ patiently handle करना जाते हैं इस रिस्ते को, patience रखना जाते हैं, धीरज रखना जाते हैं, सानुबूत्ति के साथ इस रिस्ते में आगे बढ़ने के बारे में सोच रहे हैं और आप मैसूस को कर रहे हैं कि अगर आप इसमे clarity लाएंगे, clear cut communication करेंगे तो जो भी गिले सिक्वे हैं, जो भी प्रेशानी आए, वो बाद हैं, वो रुकाउटे खतम होंगी और यूनिवर्स के blessings के साथ इस रिस्ते में जो अप और डाउन चीजे जा रही थी, जो balance नहीं बन पा रहा था, वो balance बनेगा, stability आएगी और प्यार और प्रेम से फिर से ही रुका हुआ रिस्ता आगे बढ़ेगा और इसमें वापस खुशियां आएंगी और यूनिवर्स की blessing से रिस्ता प्रूट पूल और कामियाभी के तरह बढ़ेगा, तो ऐसा आपको feel हो रहा है, ऐसा आप अपने परसन के लिए सोच रहे हैं, तो आप देख लेते हैं, आप अपने परसन से क्या चाहते ह queen of cups, six of pentacles, judgment and king of cups, तो आप चुपी और खामोसी के साथ, healing meditation के दोर में रहना चाहते हैं, self healing, self love, self care करना चाहते हैं, क्यूंकि आप उनसे अपने परसन से काफी प्यार और महबत करते हैं, तो इसलिए आप self dependent बनना चाहते हैं, इस रिष्टे को आगे बढ़ाने के लिए, healing meditation करना चाहते हैं, और आप अपने परसन, क्यूंकि आपको लगता है कि अगर आप healing meditation करेंगे, heal करेंगे इस रिष्टे को, तो इस रिष्टे में जो दोनों तरफ से प्यार और परेम है, king of cups, यानि के bottom of the deck बता रहा है कि दोनों तरफ से ही emotions हैं, एक अच्छी energy है, प्यार और परेम है, खुशियां हैं एक दुसरे के साथ, अभी भी रिष्टे को आगे बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन आप express नहीं कर पा रहे हैं, share नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको लगता है कि अग कोई बात जानते भी हैं, तो चुपी और खामोशी के साथ आप अभी इस रिष्टे को आगे बढ़ाना चाहते हैं, क्योंकि आपको लगता है कि आप चुप रहेंगे, खामोश रहेंगे, तर्क भी तर्क वगएरा नहीं करेंगे, और इस रिष्टे को मजबूत और स्टोर बनाने के लिए हील करेंगे, तो इस रिष्टे में जो बैलन्स नहीं बन पा रहा है, अप एंड डाउन जो चीज़े जा रही हैं, एक दुसरे से प्यार प्रेम नहीं हो रहा है, तो अगर दोनों तरप से इस रिष्टे की इंपोर्टेंस को समझते हुए, एक दुसरे से प वेंटेक ओफ अनर्जी नहीं बन पा रहा है, वो इक वलकिवेंटेक ओफ अनर्जी बनेगी, प्यार प्रेम बढ़ेगा, और आप ये भी चाहते हैं कि अगर उनके पार्टनर के पास कुछ दान दक्षिना करने के लिए, अगर वो कर सकते हैं, तो उन्हें दान दक्षिना जरूर करने चाहिए, क्योंकि इससे प्यार बढ़ता है, इससे यूनिवर्स गरीबों की दवाएं, दवाएं मिलती हैं, जो प्यार परेम को आगे बढ़ाने में मदद करती हैं, यानि कि दवाएं मिलेंगी, तो चीजें ठीक होंगी, और चीजें ठीक होंगी, तो रिस्ता आगे बढ़ेगा और जैसे दान करना गरीबों को खाना खिलाना या कुछ भी मतलब खाना खिलाना कुछ भी हेल्प करना तो उसे दुआएं मिलेंगी और रिस्ता जो है मजबूत बनेगा स्ट्रोंग बनेगा धीरे दीरे करके जो गाड़ी पटरी पर से उतर चुकी थी वो गाड़ी पर टरी पर चड़नी शुरू होगी और एक दुसरे से माफी मांगते वे एक दुसरे के इमोशन्स को समझते वे एक दुसरे को गले से लगाएंगी फोर्गिव करेंगे एक दुझे के लिए बिना तर्क भी तर्क किये पुरानी बातों को दोराएं अगर प्यार परेम से एक आगे बढ़ेंगे तो ये रिस्ता जो है यूनिवर्स के ब्लैसिंग के साथ आगे बढ़ेगा और फिर से खुशिया वापस आएंगे तो आप अपने जो है अपने पार्टनर से यही चाहते हैं कि जब तक आप हीलिंग मेडिटेशन करना चाते हैं इस रिस्ते चुपी और खामोसी के साथ आगे बढ़ें तो इस रिस्ते में आपके पर्सन आगे बढ़ें इसमें बैलंस लाएं और दान दक्शिना करते हुए कड़ीब के द्वाई लेते हुए इस रिस्ते में जो अप एंड डाउं चीजे जा रही है उन्हें बैलन्स बनाएं और एक दुसरे को माफ करते हुए आगे बढ़ें देखते हैं इसका आउटकम क्या रहेगा लियो परसन के लिए आउटकम क्या रहने वाला है page of swords, bottom of the deck बारी पर कंट्रोल करते वे प्यार से प्रेम से एक इनसानों को यूज़ ना करते हुए चीज़ों को अगर यूज़ करते हैं और इस रिस्ते में इस्टेंड लेते हैं क्योंकि रिस्ता दोनों तरफ से खराब हुआ है एक तरफ से नहीं तो इस रिष्टे में stand लेते वे दिखाई दे रहे हैं उनको लगता है या तो लियो को या तो उनके person को कि अगर क्यूंके रिष्टा दोनों तरब से खराब हुआ है तो ये रिष्टा एक मौका और डिजर्व करता है तो इसमें स्टेंड लेने वाले हैं, खड़े होने वाले हैं, ताकि जो भी रिष्टे में negativity रही है, यानि कि जो weight और इंजजार हो रहा है, बेचैनी हो रही है, बार-बार message, phone call, Instagram के देख रहे हैं, कि कब उनके person की तरफ से good news जाएगी, message आएगा और रिष्टा आगे बढ़ होगा, और universe ये अच्छे ideas अच्छामों का अच्छी opportunity दे रहे हैं, luck उनका साथ दे रहा है, तो इसको accept करने वाले हैं, और ये रिष्टा आगे जाकर stable हो सकता है, अगर इस opportunity को accept करते हैं, विगिनिंग एक शिरुवात करते हैं, तो धीरे धीरे करके ये opportunity जो है brand new beginning बनने वा काफी खुशियां वापस आते दिखाए दे रही है, समय और वक्त लगेगा, आप physically mentally परेशान मत हो, ये साथ में और काम भी करते रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ रिष्टे के लिए मत खड़े हुए, और चीजों को आगे बढ़ाईए, और एक beginning एक शिरुवात कीजिए, धीरे bottom of the deck, night of cups, एक अच्छी beginning, एक अच्छी शिरुवात, तो यूनिवर्सी काइड करना चाहते हैं, कि या तो आप, या तो आपके person, कोई भी एक जना, या फिर हो सकता दोनों ही, एक दुसरे की तरफ लव ओपर लेकर अगर जाते हैं, एक beginning, एक शिरुवात करते हैं, तो जो ये डर है, जो भए है, इसको तो आपकी जो दिली तमन है, जो विश्फुल पुल्मेंट है, वो पूरी होगी, और ये प्रेशानी ये दुवीदा खतम होगी, और धीरे धीरे करके आप इस रिस्ते में स्टेबल हो सकते हैं, या फिर ये भी दुसरी तरफ ये भी कहा जा सक है, कि आप डरिये मत, खबराइये मत, पहले खुद को स्टेबल कीजिए, अपने आपको आगे बढ़ने के लिए प्रिपेर रेडी होगी, और फिर जो यूनिवर्सी मौका दे रहे हैं, आप अपने परसन की तरफ लव ओपर ले कर जाए, और धीरे धीरे करके एक बिगिनि के साथ आगे नहीं बढ़ना है, पहले अपने आपको स्टेबल करना है, प्रिपेर रेडी तरियार कीजिए, और इस डर से बहार ने कलिए, अगर आप एक बिगनिंग एक शिरुबात करेंगे, चीजों को आगे बढ़ाएंगे, तो रिस्ता स्टेबल होगा, मजबूत होग और काफी खुशियों के साथ ये रिस्ता आगे बढ़ सकता है, स्ट्रॉंग हो सकता है, तो आज के लिए इतना ही फिर एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे, अगर वीडियो सही लगती है, अची लगती है तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब किजिए, कमेंट्स कर इसे मोटिवेशन मिलता है, हेल्प मिलती है, मदद मिलती है वीडियो बनाने में, तो फिर नए वीडियो के साथ मिलेंगे, हैपी रहें, खुश रहें, नमस्ते, थेंक यू सो माच